इस वीडियो में बचपन पाठ की अभ्यास पुस्तिका को पूरा करेंगे।
नमस्कार सभी को, hindi kala kendra में आपका स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो पहले इसको सब्सक्राइब करें व बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
बच्चों, इस पाठ को अच्छी तरह से समझने के लिए पाठ का अर्थ व इसके अभ्यास प्रश्नों को आप मेरे इस वीडियो में देख सकते हो, जिसका लिंक नीचे दिया हुआ है। जैसा कि बच्चों आपको पता ही है, बचपन एक संस्मरण है जिसमें लेखिका अपने बचपन व आज के समय के बदलाव को बताती है। तो अभ्यास पुस्तिका को पूरा करने से पहले एक बार इस संस्मरण का सार पढ़ लेते हैं, जिससे आगे उत्तर देने में आसानी रहे। बचपन पाठ की लेखिका का नाम है श्रीमती कृष्णा सोबती, जिसमें वे बता रही हैं कि उम्र में वे बच्चों की दादी या नानी के बराबर हैं। वैसे उनके परिवार के लोग उन्हें जीजी कहते हैं। वे अब खुद बड़ा महसूस करती हैं। पहले रंग बिरंगे कपड़े पहनती थी, किंतु अब उन्हें सफ़ेद या हल्के रंग के कपड़े अधिक अच्छे लगते हैं। तो लेखिका अपने पहनावे के बारे में बता रही है कि वो बचपन में कैसे कपड़े पहनती थी और अब उनको कैसा लग रहा है। बचपन में उन्होंने अनेक प्रकार के फ्रॉक पहने हैं। एक फ्रॉक नीली धारी वाला था, जिसकी बाजू पर गोल कफ या गले में गोल कॉलर लगा था। दूसरा फ्रॉक गुलाबी रंग का था, जिसमें चुन्नटें पड़ी थी। उन दिनों फ्रॉक के ऊपर के जेब में रुमाल रखने तथा बालों में रिबन लगाने का फैशन था। तो लेखिका अपने बचपन को याद कर रही हैं। लेखिका के पास एक लेमन कलर का गर्म एवं फर लगा हुआ फ्रॉक था और दो ट्यूनिकें थी। वे इतवार के दिन यानी संडे के दिन अपने मोजे खुद धोती थी तथा अपने जूते पॉलिश करके चमकाती थी। उन्हें अभी भी जूते पॉलिश करना अच्छा लगता है। उन्हें अपनी इच्छा के विरुद्ध हर शनिवार को ऑलिव ऑयल या कैस्टर ऑयल पीना पड़ता था। उन दिनों रेडियो तथा टेलीविज़न किसी के घर में नहीं होते थे, तब केवल ग्रामोफोन होते थे। जिस प्रकार इस समय लोग कोक पेप्सी पीते हैं, उसी प्रकार उस समय लोग सहतूत और फालसे तथा खसखस का शरबत पीते थे। उन दिनों लेमनेड और विमटो मिलती थी। शिमला और नई दिल्ली के बच्चों को बेगर्स तथा डेविस को रेस्तरा की चॉकलेट तथा पेस्ट्री बहुत भाती थी। उस समय समोसा कचौड़ी अधिक खाया जाता था और अब पेटीज खाई जाती है। तो लेखिका अपने बचपन की बातों के साथ और आज के समय के साथ तुलना करती हुई लिख रही है। हफ्ते में एक दिन बच्चों को चॉकलेट खरीदने की छूट होती थी। लेखिका उसे रात के खाने के बाद बिस्तर में लेटकर मज़े से खाती थी। तुरंत नहीं खाती थी, बल्कि उन्हें शिमला के खट्टे मीठे काफल बहुत याद आते हैं। चेस्टनट भूनकर फिर छीलकर खाया जाता था। वे चने जोर गरम और अनार दाने चूर्ण भी खूब खाती थी। उन्होंने शिमला रिज पर घुड़सवारी की और खूब मज़े किए। शिमला की प्राकृतिक सुंदरता के कारण स्कैंडल पॉइंट पर बड़ी भीड़ होती थी। उसी के सामने एक दुकान के शोरूम में शिमला कालका ट्रेन का मॉडल बना हुआ था। उस समय वह सबसे तेज़ रफ्तार वाली गाड़ी थी। कभी कभी हवाई जहाज़ देखने को मिलते थे। वहीं एक दुकान से उन्होंने अंग्रेज डॉक्टर से चश्मा बनवाया था, जिसे लगाने पर उनका चचेरा भाई उन्हें खूब चिढ़ाता था। अब तो चश्मा उनके चेहरे के साथ घुल मिल गया है। बिना चश्मा के चेहरा खाली खाली लगता है। अब वे टोपी भी लगाती हैं और उनके पास कई रंग की टोपियां हैं। तो इस तरह लेखिका अपनी पुराने बचपन की बातों को याद कर रही हैं। ये बच्चों इस पाठ में आए कुछ कठिन शब्द हैं जिनको आप अभ्यास पुस्तिका में लिखते हुए याद कर सकते हो। जैसे शताब्दी का अर्थ है 100 वर्ष, दशक 10 वर्ष, पोशाक वेशभूषा या ड्रेस, फ्रिल का अर्थ है झालर, इतराते का अर्थ है इठलाते या झूमते, खुराक औषधि या भोजन की मात्रा, मितली का अर्थ है जी का मचलना या उल्टी आना, कन्फेक्शनरी वह दुकान जहां बिस्किट, नमकीन, मिठाई आदि मिलती हो, नीरा का अर्थ है केवल, कमतर, ज़्यादा छोटा या लघुतर, ननिहाल नानी का घर, हष्ट पुष्ट मोटे ताजे, सुनहरी का अर्थ है सोने जैसी, कोलाहल यानी शोर, अटपटा उटपटांग या जो अच्छा न लगे, आश्वासन भरोसा, खींचना का अर्थ है क्रोध करना या झुंझलाना, शेर कविता, सहज का अर्थ है स्वाभाविक या घुल मिल जाना, एक हो जाना यानी अलग न दिखाई देना, सहल का अर्थ है आसान, सुभीते वाली का अर्थ है आरामदायक, हिमाचली हिमाचल वाली, पहाड़ों के मुखड़े गहराने लगे जिसका अर्थ है पहाड़ों पर अंधेरा होने लगा। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो सबसे पहले बच्चों आपको इस गद्यांश को पढ़ना है, फिर इससे संबंधित इन प्रश्नों के उत्तर देने हैं।
हाँ, मैं इन दिनों कुछ बड़ा बड़ा यानी उम्र में सयाना महसूस करने लगी हूँ। शायद इसलिए कि पिछली शताब्दी में पैदा हुई थी। मेरे पहनने ओढ़ने में भी काफ़ी बदलाव आए हैं। पहले मैं रंग बिरंगे कपड़े पहनती रही हूँ, नीला, जामुनी, ग्रे, काला, चॉकलेटी। अब मन कुछ ऐसा करता है कि सफ़ेद पहनो, गहरे नहीं हल्के रंग। मैंने पिछले दशकों में तरह तरह की पोशाकें पहनी हैं। पहले फ्रॉक, फिर निक्कर वाकर, स्कर्ट, लहंगे, गरारे और अब चूड़ीदार और घेरदार कुर्ते। अब इस गद्यांश से ये कुछ प्रश्न दिए गए हैं। पाठ और पाठ की लेखिका का नाम लिखिए। तो पाठ का नाम है बचपन और पाठ की लेखिका का नाम श्रीमती कृष्णा सोबती। लेखिका में क्या क्या बदलाव आए हैं? उम्र बढ़ने के साथ साथ लेखिका स्वयं को सयानी यानी समझदार मानने लगी हैं। उनके पहनावे में और रंगों की पसंद में भी बदलाव आए हैं। पहले बच्चों लेखिका गहरे रंग के कपड़े पहनती थी, लेकिन अब उनको कौन से रंग के कपड़े पसंद हैं, ये बात आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। लेखिका ने कौन कौन से कपड़े पहने हैं और अब क्या पहनती हैं? तो इस गद्यांश से हमने जाना कि लेखिका ने फ्रॉक, निकर वाकर, स्कर्ट, लहंगे, गरारे आदि पहने हैं। अब वो चूड़ीदार और घेरदार कुर्ते पहनती हैं। उन्हें पहले रंग बिरंगे कपड़े अच्छे लगते थे, परंतु आज सफ़ेद या हल्के रंग के कपड़े ही पहनती हैं। ये दूसरा गद्यांश है जिसे भी पढ़कर आपको इसके उत्तर देने हैं। बचपन में हमें अपने मोजे खुद धोने पड़ते थे, वह नौकर या नौकरानी को नहीं दिए जा सकते थे, इसकी सख्त मनाही थी। हम बच्चे इतवार की सुबह इसी में लगाते। धो लेने के बाद, क्या धो लेने के बाद, मोजे धो लेने के बाद अपने अपने जूते पॉलिश करके चमकाते। जब जूते कपड़े या ब्रश से रगड़ते तो पॉलिश की चमक उभरने लगती। सरवर, मुझे आज भी बूट पॉलिश करना अच्छा लगता है, हालांकि अब नई नई किस्म के शू आ चुके हैं। कहना होगा कि ये पहले से कहीं ज़्यादा आरामदेह हैं। हमें जब नए जूते मिलते उसके साथ ही छालों का इलाज शुरू हो जाता। यानी पहले लेखिका को जो जूते मिलते थे उनके बचपन में, उनसे पैरों में छाले ज़रूर होते थे क्योंकि वो थोड़ा हार्ड होते थे। लेकिन आजकल के जूते आरामदेह हैं तो उनसे अभी छाले नहीं होते। जब कभी लंबी सैर पर निकलते अपने पास रुई ज़रूर रखते, जूता लगा तो रुई मोजे के अंदर। हाँ, हमारे तुम्हारे बचपन में तो बहुत फ़र्क हो चुका है।
अब इसके प्रश्नों को देखते हैं। ईतवार की सुबह बच्चे क्या करते थे? तो ईतवार की सुबह बच्चे अपने मोजों व स्टॉकिंग को धोने और अपने जूतों को पॉलिश करने का काम करते थे। तब और आज के नए जूतों में क्या अंतर है? पहले के जूते जब नए होते थे तो बच्चों के पैर कट जाते थे, लेकिन आज के नए जूते बहुत आरामदेह हैं, तो अभी ऐसा नहीं होता। लेखिका को आज भी कौन सा काम अच्छा लगता है? लेखिका को आज भी बूट पॉलिश करना अच्छा लगता है। अगला पैराग्राफ है, हमें हफ्ते में एक बार चॉकलेट खरीदने की छूट थी। सबसे ज़्यादा मेरे पास ही चॉकलेट टॉफ़ी का स्टॉक रहता। मैं चॉकलेट लेकर खड़े खड़े कभी न खाती। घर लौटकर साइड बोर्ड पर रख देती और रात के खाने के बाद बिस्तर में लेटकर मज़े ले ले खाती। शिमला के काफल भी बहुत याद आते हैं। खट्टे मीठे, कुछ एकदम लाल, कुछ गुलाबी, रस भरी कसमल, सोचकर ही मुंह में पानी भर आए। चेस्टनट एक और गजब की चीज़, आग पर भुने जाते और फिर छिलके उतारकर मुंह में। अब इसके प्रश्नों को देखते हैं। लेखिका के पास चॉकलेट टॉफ़ी का स्टॉक ज़्यादा क्यों रहता? तो लेखिका चॉकलेट टॉफ़ी मिलते ही नहीं खाती थी, वे उन्हें घर में रख देती और फिर बाद में खाती, इसलिए उनके पास स्टॉक ज़्यादा रहता था। लेखिका को बचपन में हफ्ते में कितनी बार चॉकलेट खरीदने की छूट थी? ये बात बच्चों आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। वे चॉकलेट कब और कैसे खाती थी? तो वे चॉकलेट रात के खाने के बाद बिस्तर में लेटकर मज़े ले लेकर यानी आराम से खाती थी। लेखिका को खाने की और किन किन चीज़ों की याद आती है? लेखिका को शिमला के काफल, कसमल और चेस्टनट की याद आती है। अंतिम पैराग्राफ है, पिछली सदी में तेज़ रफ्तार वाली गाड़ी नहीं थी, कभी कभी हवाई जहाज़ भी देखने को मिलते। दिल्ली में जब भी उनकी आवाज़ आती, बच्चे उन्हें देखने बाहर दौड़ते। दिखता एक भारी भरकम पक्षी उड़ा जा रहा है पंख फैलाकर, ये देखो, और वह गायब। उसकी स्पीड ही इतनी तेज़ लगती। हाँ, गाड़ी के मॉडल वाली दुकान के साथ एक और ऐसी दुकान थी जो मुझे कभी नहीं भूलती। यह वह दुकान थी जहाँ मेरा पहला चश्मा बना था। वहाँ आँखों के डॉक्टर अंग्रेज़ थे। अब इसके प्रश्नों को देखते हैं। दिल्ली में बच्चे किन्हें देखने के लिए बाहर दौड़ पड़ते थे? तो दिल्ली में बच्चे हवाई जहाज़ को देखने के लिए बाहर दौड़ पड़ते थे।
बच्चों को आकाश में क्या दिखता था? बच्चों को आकाश में हवाई जहाज दिखता था, जो कि उन्हें एक भारी भरकम पक्षी पंख फैलाकर उड़ता हुआ जा रहा हो ऐसा प्रतीत होता था। वह तुरंत गायब क्यों हो जाता था? क्योंकि हवाई जहाज की गति बहुत तेज होती थी, इसलिए वह तुरंत गायब हो जाता था। कौन सी दुकान लेखिका को कभी नहीं भूलती और उसकी क्या खूबी थी? तो चश्मा की दुकान लेखिका को कभी नहीं भूलती। क्यों नहीं भूलती? उस दुकान की क्या खूबी थी? एक तो वहाँ आँखों के डॉक्टर अंग्रेज थे और दूसरा उस दुकान पर लेखिका का पहला चश्मा बना था, इसलिए लेखिका को वह दुकान कभी नहीं भूलती। एक पैराग्राफ और है। वैसे डॉक्टर साहब ने पूरा आश्वासन दिया था, लेकिन चश्मा तो अब तक नहीं उतरा, नंबर बस कम ही होता रहा। मैं अपने आप इसकी जिम्मेवार हूँ। जब आप दिन की रोशनी को छोड़कर रात में टेबल लैंप के सामने काम करेंगी तो इसके अलावा और क्या होगा। अब इससे संबंधित यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं। डॉक्टर साहब ने क्या आश्वासन दिया था, पर वास्तव में क्या हुआ? डॉक्टर साहब ने चश्मा उतरने का आश्वासन दिया था, पर वास्तव में चश्मा उतरने की बजाय नंबर कम होता चला गया। लेखिका का चश्मा न उतरने के लिए कौन जिम्मेदार है और कैसे? तो लेखिका का चश्मा न उतरने के लिए वो खुद जिम्मेदार हैं, क्योंकि लेखिका दिन की रोशनी के बजाय रात में टेबल लैंप के सामने काम करती थी, इसलिए उनकी रोशनी कमज़ोर होती चली गई। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। लेखिका बचपन में इतवार की सुबह क्या क्या काम करती थी? तो लेखिका बचपन में इतवार की सुबह अपने मोज़ों व स्टॉकिंग को धोने और अपने जूतों को पॉलिश करने का काम करती थी। उम्र बढ़ने के साथ साथ लेखिका में क्या क्या बदलाव आए? उम्र बढ़ने के साथ साथ लेखिका स्वयं को सयानी मानने लगी हैं। उनके पहनावे में और रंगों की पसंद में भी बदलाव हुए हैं, क्योंकि वो पहले फ्रॉक, निकर वाकर, स्कर्ट, लहंगे, गरारे आदि पहनती थी, परंतु आज वो चूड़ीदार और घेरदार कुर्ते पहनती हैं। पहले उन्हें रंग बिरंगे कपड़े अच्छे लगते थे, परंतु आज सफ़ेद या हल्के रंग के कपड़े ही पहनते हैं। उम्र बढ़ने के साथ साथ उनके खाने में भी बदलाव आए हैं। तुम्हें बताऊंगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है। इस बात के लेखिका क्या क्या उदाहरण देती हैं। हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है, ये कहकर लेखिका अपने बचपन और आज के समय के बदलाव को बताती हैं। जैसे कौन सी बातों से बताती हैं? उदाहरण के लिए, उस समय मनोरंजन का साधन ग्रामोफोन था, परंतु आज उसका स्थान रेडियो और टेलीविज़न ने ले लिया है और अब तो इन दोनों से ज़्यादा मोबाइल ने ले लिया है। पहले बच्चे कुल्फ़ी खाना पसंद किया करते थे, परंतु आज उसकी जगह आइसक्रीम ने ले ली है। उस समय खाने में केवल कचौड़ी समोसा होते थे, आज उनकी जगह पेटीज ने ले ली है। इसी तरह सहतूत, फालसे और खसखस के शरबत का स्थान आजकल पेप्सी और कोक ने ले लिया है। तो इन सब उदाहरणों से लेखिका समझाना चाह रही हैं कि उनके समय और आज के समय में कितनी दूरी आ चुकी है। लेखिका को बचपन में कौन कौन सी चीज़ें खाने में मज़ा आता था? तो लेखिका को बचपन में चॉकलेट खाना बहुत पसंद था। इसके अलावा लेखिका को काफल और चेस्टनट बहुत पसंद थे। वे चना पापड़ी और अनारदाने का चूर्ण भी मज़े से खाती थी। चने जोर गरम क्या हैं, इस बारे में उन्होंने क्या लिखा है? भुने हुए चनों को एक कागज़ की पुड़िया में डालकर दिया जाता था, उसे ही चने जोर गरम कहा गया है। उससे भी लेखिका की यादें जुड़ी हैं। इस बारे में लेखिका ने लिखा है कि चने जोर गरम की पुड़िया जो तब थी अब भी नज़र आती है। पुराने कागज़ों से बनाई हुई उस पुड़िया में नीरा हाथ का कमाल है। नीचे से तिरछी लपटते हुए ऊपर से इतनी चौड़ी कि चने आसानी से हथेली पर पहुंच जाएं। इसके साथ बेचने वाला चना जोर गरम बाबू मैं लाया मज़ेदार चना जोर गरम भी गाया करता था। अपने बचपन की किसी मनमोहक घटना का वर्णन कीजिए। तो ये बच्चों, आप अपने बचपन की किसी मनमोहक घटना को लिखो। जैसे उदाहरण के लिए, मुझे अपने बचपन की एक बात याद आती है, जब मैं अपनी नई फ्रॉक पहनकर अपने परिवार संग मेले में गई थी। मैं लगभग 10-11 वर्ष की ही थी और मुझे गोले वाली रंग बिरंगी बर्फ़ चूसना बहुत पसंद था। जैसे ही हम सब मेले में पहुँचे, मेरी नज़र बर्फ़ वाले पर पड़ी और मैं जिद करने लगी। मम्मी ने थोड़ी देर रुकने को कहा तो मैंने थोड़ा वक्त निकाला। बाद में जब मुझे बर्फ़ का गोला मिला तो उसका स्वाद लेने के चक्कर में मैं अपनी नई फ्रॉक को भूल गई और बर्फ़ से रंग टपक टपक कर उस पर चित्रकारी कर चुका था। सब मुझे देखकर हंसे और मुझे भी फ्रॉक खराब होने का अफसोस हुआ। किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे भारत, हिमालय, हिरन, पढ़ाई, पुस्तक, श्री कृष्ण आदि।
और फिर संज्ञा के कई भेद होते हैं। उनमें से जिन संज्ञा शब्दों से किसी प्राणी या वस्तु की स्थिति, भाव या दशा आदि का पता चलता है उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे गर्मी, मिठास, मित्रता आदि। तो बच्चों, आप संज्ञा को एक बार फिर से पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरे संज्ञा के इस वीडियो में देख सकते हो, जहां पर संज्ञा और उसके प्रकार को अच्छी तरह से समझाया हुआ है। भाववाचक संज्ञा शब्द जातिवाचक संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण तथा अवयव शब्दों से बनाए जाते हैं, जैसे मानव से बना मानवता, बच्चा से बचपन, बूढ़ा से बुढ़ापा, लाल से लालिमा, दोस्त से दोस्ती, मारना से मार, हारना से हार, सीखना से सीख। तो ऐसे ही बच्चों, आपको बताना है कि निम्नलिखित शब्दों से भाववाचक संज्ञा शब्द बनाइए। तो संज्ञा शब्द क्या है? लंबा, तो इससे भाववाचक संज्ञा क्या बनेगी? लंबाई। चढ़ना से चढ़ाई, हंसना से हंसी, खूबसूरत से खूबसूरती, जवान से जवानी, चुनना से चुनाव। संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं, जैसे लाल गुलाब, 1 लीटर दूध, भोला बच्चा आदि। यानी संज्ञा और सर्वनाम शब्दों की जो विशेषता बताएंगे वो शब्द क्या कहलाएंगे? विशेषण। और विशेषण 4 प्रकार के होते हैं। तो बच्चों, आप विशेषण को भी अच्छी तरह समझने के लिए आप मेरा विशेषण का ये वीडियो देख सकते हो, जिसमें विशेषण किसे कहते हैं और इसके चारों प्रकारों को अच्छी तरह उदाहरण देकर समझाया हुआ है। तो विशेषण 4 प्रकार के होते हैं: गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण और सार्वनामिक विशेषण। इनमें भी फिर निश्चितवाचक, अनिश्चितवाचक, संख्यावाचक विशेषण अलग होता है। परिमाणवाचक में भी निश्चित और अनिश्चित परिणामवाचक विशेषण होता है। निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण छांट कर लिखिए। तो यहाँ इस वाक्य में बड़ी बुआ भी बड़ी मौसी भी, तो यहाँ पर बड़ी शब्द क्या है? बुआ की और मौसी की विशेषता बता रहा है, तो ये विशेषण हुआ। तो ये उनका गुण बता रहा है, तो गुणवाचक विशेषण हुआ। परिवार में मुझे सभी लोग जीजी कहकर पुकारते हैं, तो सभी लोग परिमाणवाचक विशेषण में आएंगे। शायद इसलिए कि पिछली शताब्दी में पैदा हुई थी, तो यहाँ पर बच्चों विशेषण है पिछली, और ये कौन सा विशेषण है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। बचपन के कुछ फ्रॉक तो मुझे अब तक याद हैं, तो यहाँ पर कुछ फ्रॉक तो ये होगा संख्यावाचक विशेषण, या इसे अनिश्चितवाचक संख्या विशेषण भी कहते हैं। नीचे गुलाबी रंग की फ्रिल, तो गुलाबी रंग किसमें आएगा? गुणवाचक विशेषण में। मेरे व्याकरण के इस वीडियो में विशेषण को बहुत अच्छी तरह से समझाया गया है, जिसको आप देख सकते हो। विशेषणों की तीन अवस्थाएं होती हैं। मूलावस्था, जो एक मूल अवस्था है, उसके बाद उत्तरावस्था और वह उत्तमा अवस्था। उत्तरावस्था तथा उत्तमा अवस्था बनाने के लिए हिंदी के तत्सम शब्दों के साथ क्रमशः तर तथा तम प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है। इसके अतिरिक्त कुछ विशेषणों में उससे कम या ज़्यादा तथा सबसे प्रयोग किया जाता है। तो जैसे मूल अवस्था है श्रेष्ठ, उत्तरावस्था में श्रेष्ठ तर, तर लगा, और उत्तमा अवस्था में श्रेष्ठ तम, तम लगा दिया। या फिर गरम मूल अवस्था है, तो यहाँ पर इसको उत्तरावस्था बनाने के लिए उससे कम गरम ऐसे लिख सकते हैं। उत्तमावस्था में सबसे ज़्यादा गरम। तो पाठ में से तीन विशेषण शब्द छांटिए तथा उनकी तीनों अवस्थाओं के रूप लिखिए। तो पाठ में से आप कोई भी विशेषण शब्द लीजिए, जैसे नीला, तो इसकी उत्तरावस्था हम बनाएंगे हल्का नीला और गहरा नीला, या कम नीला उससे ज़्यादा नीला, मीठा, हल्का मीठा या कम मीठा और बहुत मीठा, मुश्किल, कम मुश्किल या ज़्यादा मुश्किल या अधिक मुश्किल। हिंदी भाषा में कई विदेशी भाषाओं के शब्द प्रयोग किए जाते हैं, जैसे कि अंग्रेजी, अरबी, फारसी, पुर्तगाली, तुर्की भाषा आदि के शब्द, तो इन्हें विदेशी शब्द कहते हैं। इस पाठ से अंग्रेजी व उर्दू फारसी भाषा के शब्दों को छांट कर लिखिए। तो आप इस पाठ को पढ़ने जाओगे तो आपको नज़र आएंगे कुछ अंग्रेजी शब्द, जैसे frock, skirt, tunic, polish, gramophone, pastry, और भी बहुत सारे शब्द हैं जिनको आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हो। उर्दू व फारसी शब्द रफ्तार, तकलीफ, पोशाक, मोजे, फ़र्क, हफ्ता। इनके अलावा बच्चों और भी उर्दू व फारसी के शब्द हैं जो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। इस संस्मरण को एक बार फिर से पढ़ें। इस पाठ को अच्छी तरह से समझने के लिए आप इसके अर्थ व अभ्यास प्रश्नों वाले वीडियो को ज़रूर देखें।
क्या हम अपनी बचपन में पड़ी आदतों को बदल सकते हैं? इस बारे में बच्चों आपके क्या विचार हैं? आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हो। सुझावों व सुधारों के लिए कमेंट बॉक्स में लिखें।
अगर हमारे वीडियो बन ही रहे हैं आपके फेवरेट, तो फिर क्यों ना करें इनको लाइक, सब्सक्राइब और रिकमेंड। हमें और बेहतर बनाने के लिए आप कर सकते हैं कमेंट। धन्यवाद।